इसे इंफिनिटी तक है यहां भी खेल खेलेंगे जो पिछले कोशन में किया है चले इसका सॉलूशन देखो देखलो तो मैं एक काम करता हूँ इस x को और प्लस और और भाई में इसके बाद को देखता हूँ तो इसके बाद भी वही चीज़ आ रहा है ना देखलो x plus 1 by x plus 1 by x यही ना रहा है तो यह कितका बहुत है y क्या तो इतना को मैं हटा कर यह सब को हटा कर मैं लिख देता हूं y ठीक है तो y देता हूं अब चलिए इसका differentiation करते हैं ठीक है तो differentiation करोगे चलो तो differentiate करोगे तो लिखे है differentiating with respect to x तो यहाँ हैगा dy by dx अच्छा x का differentiation 1 और 1 by y square क्या हो जागा minus 1 by y square और y क्या हो जाएगा dy by dx ठीक है चलिए तो इसको एक तरफ करते हैं तो यहाँ हो जाएगा dy by dx अब पलस में 1 by y square dy by dx बराबर में 1 तो यहाँ से आप dy by dx को common कर दो तो यहाँ बचेगा 1 plus 1 by y square इना बचेगा आपका तीक है और into में dy by dx बराबर में 1 तीक है इन समस्या अब एक आजाती है कि यह जो proof करना था हमारा proof और इस proof में अलग है यहाँ x square minus y square plus 3 into dy by dx बराबर 1 है और यहाँ कुछ और कहानी है अब क्या किया जाए लाना होगा ना उ जाता हूँ मैं एक काम करता हूँ तो प्रूफ जो लाना है उसके लिए मैं कर रहा हूँ इसमें मेरी कोई गलती नहीं है यहाँ पर ठीक है तो मैं क्या कर रहा हूँ देखो हम लोग यहाँ एक काम करते हैं यह लिखते हैं y square ध्यान से देखना minus 2 into y into 1 by y plus 1 by y square ठीक है और minus क y square और plus में 3 into dy by dx बराबर हूँ आपको होगे सर यह सब क्या कर दिये देखो मैं समझाता हूँ मैं यहाँ पर अगर इसको इससे काटूंगा तो minus 2 हो जाएगा और minus 2 में 3 plus होगा तो 1 आजाएगा और y square y square कटेगा आपका यहीं नबच जाएगा सब कुश सेट है कोई दिक्क whole square और minus y square plus 3 into dy by dx अब रही बात इसको हटाने की सब उस्तों आगे इसको हटाने की तो ऊपर देखो हम लोग जो यहाँ पर लाए हैं यहाँ से मैं देखूं x का value तो वो होगा y minus 1 by y था ना? x का value यहीं नहोगा तो यहाँ तो मैं यहाँ पर देख लूँ तो y minus 1 by x का value है तो है हमने x का value रख दिया सबज गये चलते अगले कोर्शन पर तो अगले कोर्शन